गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। सभी स्टूडेंट सबसे पहले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। मैं शैलेंद्र प्रकाश आज आप लोगों के साथ फिर से chemistry के एक और सेशन के साथ, जिसमें हम लोग डिस्कस कर रहे थे स्टूडेंट लास्ट क्लास तक आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के डिस्कशन के साथ हम लोग बढ़ रहे थे, और वो इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट आप लोगों का IUPAC nomenclature. ठीक है, तो लास्ट क्लास तक भी हमने डिफरेंट रूल्स, डिफरेंट एग्जांपल्स को देखा था, जो ना सिर्फ आपके स्कूल एग्जाम्स में, ठीक है, आपके डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी एक इंपॉर्टेंट रोल को प्ले करता है। डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी अलग-अलग तरीके से यहाँ से क्वेश्चन को पूछता है। तो आज का जो टॉपिक है स्टूडेंट हमारा वो है आपका, अभी तक हमने बात की थी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के नेमिंग की, ठीक है, और फिर उसके बाद बात की कि जब लॉन्ग चेन या स्ट्रेट चेन होगी तो फिर आप कैसे नॉमेनक्लेचर करेंगे, ब्रांच चेन होगी तो फिर कैसे नॉमेनक्लेचर करेंगे। अब बात आती है स्टूडेंट आप लोगों की नेक्स्ट टॉपिक है दैट इज अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो नेक्स्ट टॉपिक लिखिएगा स्टूडेंट आप लोग फटाफट से, that is naming of unsaturated hydrocarbon. ठीक है, ये हो जाता है स्टूडेंट आप लोगों का नेमिंग ऑफ अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। ठीक है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की naming, naming of unsaturated hydrocarbons. ठीक है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की नेमिंग। अनसैचुरेटेड और सैचुरेटेड, संतृप्त और असंतृप्त, ये दोनों बातें आपको समझाई थी। ठीक है, तो यहां से आप लिख भी सकते हैं स्टूडेंट कि हिंदी में भी अगर मैं इस बात को कहूं तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स का, यहां से अगर मैं लिखूं भी कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन्स का, ठीक है, तो क्या कहा स्टूडेंट आप लोगों को, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का, ठीक है, हाइड्रोकार्बन्स का नामकरण। ठीक है, कि असंतृप्त हाइड्रोकार्बन का कौन सा नामकरण स्टूडेंट आपका, IUPAC नामकरण या IUPAC naming इनकी, कि कैसे आप लोग इनके IUPAC नेम को लिखते हैं। तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन किसको कहा था स्टूडेंट आपका, कि ऐसा कंपाउंड जहां पर कार्बन, ऐसा हाइड्रोकार्बन जहां पर कार्बन कार्बन के बीच में, ये दो कार्बन एटम्स के बीच में या तो आपका double bond, either double bond और ट्रिपल बॉन्ड, कि अगर या तो वहां पर डबल बॉन्ड होगा या तो क्या होगा स्टूडेंट आप लोगों का ट्रिपल बॉन्ड होगा, द्विबंध होगा या फिर आप लोगों का त्रिबंध होगा। तो दोनों बातें आप लोगों को समझाई थी स्टूडेंट। यहां से अगर मैं आपसे बात कहूं भी तो अनसैचुरेटेड या असंतृप्त कहने का मतलब था कि या तो आपका दो कार्बन एटम्स के बीच में डबल बॉन्ड होगा, द्विबंध होगा, ठीक है। जब हमने नॉर्मल इसके सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड को देखा था, या तो डबल डबल बॉन्ड होगा जिसे हम लोग क्या कहते हैं, द्विबंध कहते हैं, ठीक है, या फिर क्या होगा स्टूडेंट आप लोगों का, यहाँ पर या तो दो कार्बन के बीच में ट्रिपल बॉन्ड होगा, यहीं से अगर मैं बात भी करता हूं, या फिर क्या होगा स्टूडेंट आप लोगों का, ट्रिपल बॉन्ड होगा। ट्रिपल बॉन्ड कहने का मतलब है स्टूडेंट आप लोगों का कि यहाँ पर क्या होगा, या फिर आपका त्रिबंध होगा। तो या तो डबल बॉन्ड होगा या तो आपका ट्रिपल बॉन्ड होगा। अब यहीं से अगर मैं लेकर चलता हूं स्टूडेंट, ये बात हमें पता चल गई कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में कौन से हाइड्रोकार्बन आने वाले हैं स्टूडेंट आपके, जहां पर कार्बन्स के बीच में या कार्बन एटम्स के बीच में या तो डबल बॉन्ड हो या फिर आपका ट्रिपल बॉन्ड हो, ठीक है। तो वन बाय वन बात करते हैं स्टूडेंट आपके। तो सबसे पहले बात करते हैं किसके नेमिंग की, डबल बॉन्ड के नेमिंग की। तो मैं अभी जो स्टार्ट करने जा रहा हूं स्टूडेंट आपका, वो डबल बॉन्ड के लिए स्टार्ट कर रहा हूं कि डबल बॉन्ड जब लगता है, ठीक है, और एक असंतृप्त या एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के लिए, तो फिर आपकी नेमिंग कैसे लिखी जाती है। तो फटाफट से एक हेडिंग लिखिएगा आप लोग यहां से कि naming of unsaturated hydrocarbon, naming of un sorry unsaturated hydrocarbons, naming of unsaturated hydrocarbons, ठीक है, कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के लिए नेमिंग कब, जब आपका क्या होगा, डबल बॉन्ड लगा हुआ होगा, कि कंटेनिंग आ डबल बॉन्ड, कि जब यहां पर क्या होगा स्टूडेंट आपका एक डबल बॉन्ड दो कार्बन एटम्स के बीच में लगा होगा, तो कंटेनिंग आ डबल बॉन्ड। अभी मैं सिर्फ आपको स्टैंडर्ड मेथड बता रहा हूं, रियल जो होता है वो हम लोग डबल बॉन्ड को भी, जैसे कल की क्लास में लास्ट लेक्चर में आपने देखा था कि एल्काइल ग्रुप को कैलकुलेट करते थे कहां से, आपके स्मॉलर डिस्टेंस से या स्मॉलर नंबर से, जहां से वो पास था वहां से नंबरिंग करते थे। ऐसे ही आपके डबल या ट्रिपल बॉन्ड के लिए भी होता है, पर अभी मैं सिर्फ आपको स्टैंडर्ड बता रहा हूं, फिर वो नंबरिंग अगले स्टेज में आपको बताता हूं, ठीक है। तो डबल बॉन्ड की बात आई स्टूडेंट आप लोगों की कि डबल बॉन्ड के लिए कैसे हम लोग नाम लिखते हैं। तो हमें पता है जब आप लोगों को हाइड्रोकार्बन्स का क्लासिफिकेशन बताया था कि जहां कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होता है वहां पर एंड में स्टेम के बाद क्या लगता है स्टूडेंट आप लोगों का, यहां लगता है आपका ई एन ई। हिंदी में अगर मैं कहूं तो क्या लगता था आपका, ईन लगता था। जैसे आप लोगों का जब आपका क्या था, सिंगल बॉन्ड था तो एन लगता था, ए एन ई लगता था। ऐसे ही यहां पर अब क्या लगता है स्टूडेंट आपका, एन लगता है। कैसे देखेगा, एक एग्जाम्पल से, एक छोटे से एग्जाम्पल से हम शुरुआत करते हैं। तो यहां से देखें स्टूडेंट, ये सबसे पहला एग्जाम्पल मैंने क्या कहा आपसे, इसका रासायनिक सूत्र केमिकल फॉर्मूला भी आपको बताया था C N H two N. तो सबसे पहले बात हुई स्टूडेंट आपकी सी टू एच फोर की बात हुई, ठीक है, कि सी टू H four. तो सी टू एच फोर को अगर मैं देखता हूँ स्टूडेंट, नॉर्मल स्ट्रक्चर इसकी अगर मैं बात करता हूँ तो कार्बन के कितने एटम हैं? दो हैं। हाइड्रोजन के कितने हैं? चार हैं। तो आपने कहा कि सर एक हाइड्रोजन ये है, एक हाइड्रोजन ये है, एक हाइड्रोजन ये है, एक हाइड्रोजन ये है। तो ठीक है, यहां से अब अगर मैं बात करता हूं कि एक कार्बन, भाई हाइड्रोजन एक ही इलेक्ट्रॉन शेयर कर सकता है, तो एक इलेक्ट्रॉन दिया, एक इलेक्ट्रॉन दिया, यहां से भी एक इलेक्ट्रॉन दिया, एक इलेक्ट्रॉन दिया। अब समस्या क्या है कि कार्बन के अपने लास्ट ऑर्बिटल में चार इलेक्ट्रॉन होते थे, ठीक है, तो चार में से दो इलेक्ट्रॉन, चार में हमें चार इलेक्ट्रॉन और चाहिए, four electron more required to stable condition या फोर स्टेबल कंडीशन। कि स्टेबल कंडीशन में जाने के लिए एट इलेक्ट्रॉन्स रिक्वायर्ड होते हैं लास्ट ऑर्बिटल में। दो इसने ले लिए तो कितने हो गए? चार और दो छह हो गए, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स हो गए। इसका मतलब रिक्वायर्ड कितने अभी भी दो इलेक्ट्रॉन है। इसने क्या किया, क्योंकि बगल वाले कार्बन पर भी सेम चीज बीत रही है कि दो इलेक्ट्रॉन इसके पास है, इसे दो और चाहिए हैं, इन दोनों ने आपस में दो दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग कर ली, ठीक है। तो यहीं से इसी बात को और कैसे बनाकर देता है स्टूडेंट आप लोगों को, इसी बात को जब आपको नेमिंग में देगा या तो ऐसे देगा या फिर कैसे देता है स्टूडेंट आपका एच टू सी और यहां से डबल बॉन्ड सी एच टू ऐसे लिखकर दे देगा और आपसे कहेगा कि what is the IUPAC name या फिर what is the common name for this hydrocarbon, ठीक है। तो अब इस हाइड्रोकार्बन के लिए अगर हम कॉमन नेम देखेंगे स्टूडेंट, हम इसके कॉमन नेमिंग की या IUPAC naming की बात करते हैं तो सबसे पहले यहां से देखें, आपने कार्बन गिने कितने हैं, वन और टू, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, मेथ और एथ। तो ये क्या बनने वाला है स्टूडेंट आपका, यहाँ दो कार्बन है, इसका मतलब एथ है। ये तो बात समझ आ गई। अगर मैं सबसे पहले इसका नाम लिखता हूं कौन सा, IUPAC name, ठीक है, कि जो हमारा ऑफिशियल नेम है उसे मैं सबसे पहले लिखता हूं। तो दो कार्बन है, इसका मतलब क्या आना आपका, एथ आना है, सही है इतना। तो आपने क्या कहा कि सबसे पहले एथ आना है तो एथ आ गया। दूसरी बात आपने क्या कही कि सर डबल बॉन्ड था, और डबल बॉन्ड के लिए अभी आपने समझाया था कि ई एन ई हमें लगाना है, ई एन ई, तो ये बन गया स्टूडेंट एथीन इसका। यहां से अगर मैं देखता भी हूं, हिंदी में लिखूं तो एथीन क्या होता है स्टूडेंट इसका, IUPAC नेम होता है सी टू एच फोर का। वहीं अगर मैं इसके कॉमन नेम की बात करता हूं स्टूडेंट, ठीक है, तो अब अगर हम यहाँ से इसके कॉमन नेम की बात करते हैं कि जो हम घर में इसे या नॉर्मली हम इसे लिखते हैं, तो कॉमन नेम क्या निकल कर आता है स्टूडेंट इसका, कॉमन नेम आता है स्टूडेंट इसका एथाइलिन, ठीक है। कॉमन नेम क्या निकल कर आता है आपका, हिंदी में भी अगर आप लिखेंगे तो इथाइलिन क्या निकल कर आता है इसका, कॉमन नेम निकल कर आता है।
ठीक है, या एथिलीन आप कह सकते हैं, ठीक है, कई जगहों पर इसे हिंदी में एथिलीन भी लिखता है, तो इन दोनों में से कोई भी नाम आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो जनरली हमें IUPAC का मेन हम लोग यहाँ पर जो लेकर चल रहे हैं वो हमारा IUPAC nomenclature है। तो IUPAC नेम जो इस सी टू एच फोर के लिए निकल कर आएगा दैट इज एथीन, ठीक है। ईन लगा है, ई एन ई लगा है, क्योंकि आपका क्या था, डबल बॉन्ड था, दो कार्बन थे तो क्या लगा आपका, ए था, ठीक है। इतना अगर किसी स्टूडेंट को नहीं क्लियर तो एक और एग्जाम्पल को देखते हैं, ठीक है, यहीं पर एक और एग्जाम्पल को देख लेते हैं, आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। इसी तरह से मैं अगर एन की वैल्यू यहाँ तो हमने टू लिया था, इसीलिए हमारा क्या हुआ था, सी टू एच फोर हुआ था। तो सी टू एच फोर की जगह मैं दूसरा एग्जाम्पल जो लेकर चल रहा हूँ सी थ्री होगा अगर तो एच सिक्स हो जाएगा। तो यहीं से मैंने क्या कहा कि एग्जाम्पल नंबर टू में देखता हूँ। तो नेक्स्ट है स्टूडेंट हमारा सी थ्री और एच सिक्स। देखो अब सी थ्री एच सिक्स है तो सबसे पहले इसका स्ट्रक्चर बनाता हूँ। सी थ्री है, कार्बन तीन है, एक दो और तीन। एच सिक्स है तो एच सिक्स है स्टूडेंट, एक एच हम यहाँ लेकर चले, एक एच यहाँ लेकर चले, ठीक है, एक एच यहाँ पर आ गया आपका सिंगल बॉन्ड, एक एच आपका यहाँ आ गया, ऐसे ही एक एच यहाँ पर आ गया स्टूडेंट आपका और एक एच यहाँ पर आ गया। अब एक बात देखो जरा कि अगर आप इस तरह से देखोगे तो इस स्ट्रक्चर को देखकर आपको पता चल रहा है कि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ, दो यहाँ से लेने पड़ेंगे, ठीक है, फिर दो इसके पास हैं, दो यहाँ से लेने पड़ेंगे, तो इस हिसाब से तो यहाँ डबल बॉन्ड आ जाएंगे, ठीक है, यहाँ पर क्या लग जाएगा आपका डबल बॉन्ड, द्विबंध लग जाएगा। पर इसी स्ट्रक्चर को अगर मैं ऐसे बना लूं, ठीक है, यहीं से अगर मैं बात कर लेता हूं कि इस हाइड्रोजन को यहाँ ना जब हम लोग बॉन्डिंग करें इसकी, तो ये इस तरह से अगर मैं कर लेता हूँ, यहाँ सिंगल बॉन्ड आ जाएगा एक इलेक्ट्रॉन, और एक और एक दो और दो और दो चार हो जाएंगे, चार इलेक्ट्रॉन अपने और चार इसने शेयर कर दिया। ऐसे चार इसके यहाँ से बने थे, चार अपने थे, दो यहाँ से आकर दो यहाँ से लिए, तो ये स्ट्रक्चर। तो यहीं से अगर मैं इसको दूसरे फॉर्मेशन में भी लिखता हूँ तो कैसे लिखूंगा, अगर आपको दूसरी फॉर्म में भी देता है तो वो ऐसे भी दे सकता है। सबसे पहले लिखेगा एच थ्री सी, तो यही तो था, फिर आ जाएगा आप लोगों का सी एच, या यहीं से आपको लिख देगा एच सी, ठीक है, और फिर क्या लिख देगा स्टूडेंट आपका डबल बॉन्ड सी एच टू, और आपसे कह देगा कि what is the common name and what is the IUPAC name for the given hydrocarbon. दिए गए हाइड्रोकार्बन के लिए इसका IUPAC व कॉमन नेम क्या होगा। तो अब ये देखो, जैसे डबल बॉन्ड आप इधर से काउंटिंग करोगे तो वन टू पर जा रहा है, यहां से काउंट करोगे तो वन पर आ रहा है। ये बात मैं आगे बताऊंगा आपको, ठीक है। अभी मैं सिर्फ आपको नॉर्मल नेमिंग लिखा रहा हूं, जैसे ये वन, ये टू और ये थ्री, तो कितने कार्बन है स्टूडेंट आपके, तीन है, मेथ, एथ और प्रोप। अगर मैं यहां से इसकी बात भी करता हूं इसके IUPAC नेम की, इसका IUPAC नेम अगर आप देख रहे हैं तो ये हो जाएगा स्टूडेंट मेथ एथ प्रोप। इसका मतलब ये लग जाएगा स्टूडेंट आपका प्रोप लग जाएगा। डबल बॉन्ड है तो हमने क्या कहा था, ई एन ई आ जाता है, दिस इज प्रोपेन। और अगली बात स्टूडेंट की कौन से पोजीशन पर डबल बॉन्ड है, फर्स्ट पर, तो वन प्रोपीन। इसका जो रियल IUPAC नेम निकल कर आता है, जो एग्जैक्टली सही IUPAC नेम इसका होगा वो होगा स्टूडेंट आपका वन प्रोपेन, ठीक है। और इसी तरह से अगर मैं इसका कॉमन नेम देखता हूं, जैसे हमने नीचे भी लिखा था, तो यहां अगर मैं बात करता हूं इसके कॉमन नेम की, ठीक है, अगर हम लिखते भी हैं इसका कॉमन नेम, तो तीन कार्बन थे, थ्री कार्बन थे, तो प्रोप तो निकल कर आई गई, ठीक है। और यहां हमने क्या किया था, एथिलीन, तो प्रोपिलीन, ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट आप लोगों का प्रोपिलीन। यहां पर अगर हम लिखते भी हैं तो सिंपल क्या था स्टूडेंट आपको, हिंदी में अगर आप देखोगे तो ये आ जाएगा आपका वन प्रोपीन, ठीक है, ये निकल कर आ जाएगा वन प्रोपीन। वन इसकी लोकेशन को, इसकी पोजीशन को इंडिकेट कर रहा है। डबल बॉन्ड हमारा फर्स्ट पोजीशन पर है। आप कहेंगे कि सर नंबर इधर से भी लगा सकते थे, लगा सकते थे, पर आपको कल भी समझाया था जब हमने ब्रांच हाइड्रोकार्बन देखा था कि नंबरिंग हमेशा स्मॉलर आनी चाहिए या लोकेशन हमेशा कम से कम आनी चाहिए। आप कोशिश करें कि जहां से कम आ रही है वहां से आप नंबरिंग करें, ठीक है, वही आपका सही भी होगा। कॉमन नेम की बात करता हूं तो ये हो जाएगा स्टूडेंट हमारा प्रोपिलीन, ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका प्रोपिलीन हो जाएगा। ये आ गया इसका कॉमन नेम भी हो गया स्टूडेंट यहाँ से, और यहीं से अगर मैं बात करता हूँ तो इसका IUPAC नेम भी हो गया। किसी भी स्टूडेंट को डाउट रहे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ठीक है, जो भी डाउट आप लोगों को रहे उस बात को आप लोग पूछें ज़रूर कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो यहाँ तक इसे ध्यान से देख लीजिए स्टूडेंट, ये था आप लोगों का दो एग्जाम्पल हमारे किसके, जब हम कंसीडर कर रहे हैं, हमने क्या कहा यहाँ से कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। पहली बात कि अनसैचुरेटेड है, और अनसैचुरेटेड में भी दो केस आते हैं, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड का। तो हमने क्या कहा कि अभी जो हम केस लेकर चल रहे हैं वो किसका आपका डबल बॉन्ड का है, और डबल बॉन्ड के केस में लास्ट में क्या लगता है, ईन लगता है। और वही चीज हमने नीचे सब जगह एग्जाम्पल में की भी है, और सिर्फ यही नहीं सभी जगह यही चलता है। आपको क्या लगाना है, सिंपल सा ईन लगा देना है, ई एन ई आप लोगों को लगा देना है, हिंदी में ईन और इंग्लिश में आपको ई एन ई। जैसे आप लोग एल्केन के केस में ए एन ई यूज करते थे, वैसे यहाँ क्या हो जाएगा आपका ई एन ई, ठीक है इतना। चलिए।